Hello everyone, welcome again to fine art study. तो आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन। इससे पहले एट जो प्रैक्टिस सेट है वो चैनल पर अपलोड हो गए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उन्हें ज़रूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आज के प्रैक्टिस सेट का। और देखिए ये जो प्रैक्टिस सेट है इसके जितने भी क्वेश्चन हैं, अभी जो dsssb के ऑनलाइन एग्ज़ाम चल रहे हैं उसमें अलग-अलग एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इन्हें ज़रूर देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इससे आपको एक आइडिया लगेगा कि dsssb किस प्रकार के प्रश्न पूछ रही है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के खंडरों का पहला आधुनिक विवरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो ये प्रस्तुत किया गया था चार्ल्स मैसन के द्वारा। सेकंड क्वेश्चन है, कोलकली कहाँ का लोक नृत्य है? देखिए जो लोक नृत्य से और जो इंस्ट्रूमेंट है, इंस्ट्रूमेंट के जो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट हो गए, यंत्र और उनके वादक, ठीक है, और इनके नृतक, लोक नृत्य, नृतक और जो लोक कलाएँ हैं, इनसे संबंधित जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, तो इन्हें जरूर देख कर जाएँ। तो कोलकली जो है वो लक्षद्वीप का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हड़प्पा स्थल पर, यहाँ स्थल आएगा, किस हड़प्पा स्थल पर नालियों, जलाशयों और जल संचयन के माध्यम से परिष्कृत जल संरक्षण की खोज की गई थी? तो ये की गई थी धोलावीरा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर है, किस शिलालेख के तहत अशोक ने स्वयं को उपासक घोषित किया था? तो अशोक का जो माइनर रॉक एडिक्ट फर्स्ट है उसके तहत अशोक ने स्वयं को उपासक जो है वो घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक के अधीन तूतीनामा को चित्रित किया गया था? तो अकबर जो है, अकबर ने, अकबर मुगल मुगल शासक जो अकबर थे उनके अधीन ही तूतीनामा को चित्रित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेटिकन स्टेंजा डेला सेंगतुरा में द स्कूल ऑफ एथेंस, बहुत ही फेमस जो भित्ति चित्र है वो है था ये, तो इसे किस चित्रकार ने चित्रित किया था? तो इसके जो चित्रकार थे वो थे राफेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का विनाश कितनी बार हुआ? तो मोहनजोदड़ो का जो विनाश है वो सात बार हुआ था। ये लास्ट टाइम dsssb में भी पूछा गया था कि मोहनजोदड़ो को कितनी बार नष्ट किया गया, तो ये सात बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्प बालिका का चित्र किस चित्रकार का है? पुष्प बालिका जो चित्र है वो राजा रवि वर्मा के द्वारा चित्रित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाट्यशास्त्र ग्रंथ लिखा गया था, मतलब कब लिखा गया था? तो ये प्रथम शताब्दी में लिखा गया था और ये क्वेश्चन आरपीएससी में और जो यूपी में एग्जाम होता है tgt pgt का उसमें भी पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ की मूर्ति शिल्पों में किस पत्थर का प्रयोग हुआ है? तो जो चुनार सैंडस्टोन है, चुनार का, चुनार बलुआ पत्थर है, उसका सारनाथ की जो मूर्ति शिल्प है उसमें प्रयोग किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एतमादुद्दौला का मकबरा किस शासक के काल में बना? तो ये बना था जहांगीर के काल में। नेक्स्ट है, कला को दो भागों में किसने बांटा था? तो कला को दो भागों में बांटा था, चारू और एक सेकेंड, तो जो कला है उसे पाणिनि ने दो भागों में बांटा था। वो दो भाग थे चारू और कारू। ठीक है, चारू और कारू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शैली में कनिष्क की एक सिर रहित मूर्ति मिली? तो ये मिली थी मथुरा शैली में। नियमतनामा, नियामतनामा कई जगह नियामतनामा भी लिखा हुआ मिलता है। तो नियामतनामा जो पांडुलिपि है वो किस विषय से संबंधित है? तो ये पाक कला से संबंधित है। लास्ट क्वेश्चन है आज के वीडियो का, कंपनी शैली में छोटे चित्रों के सेट को क्या कहा जाता था? जो कंपनी में चित्रों के जो छोटे छोटे सेट बनाए जाते थे उन्हें फिरका कहा जाता था। ठीक है, तो ये था हमारा आज का practice set. Most important practice set है ये, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन है, इसमें पंद्रह क्वेश्चन है, पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन रिपीटेड हैं, इसलिए ये प्रैक्टिस सेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। Thank you.